यदि हमारे आँख में चूना या डिस्टेंपर चला जाता है तो हमें क्या उपाय करना चाहिए? चूना या डिस्टेंपर आँखों के लिए बहुत ही खतरनाक केमिकल होता है, जिसके द्वारा लापरवाही होने पर हमारे आँखों की दृष्टि जा सकती है। घर की दीवार में पेंट करते समय या कोई और दूसरा काम करते समय चूना या डिस्टेंपर हमारे आँखों में जा सकता है। चूना या डिस्टेंपर जैसे ही हमारे आँख में जाता है तो आँख में गिरते ही आँख की कंजक्टिवा व पुतली को डैमेज कर सकता है। चूना या डिस्टेंपर हमारे आँख में गिरने के उपरांत कुछ समय बहुत ही कीमती व महत्वपूर्ण होता है, जिसमें हमें तत्काल कुछ प्राथमिक उपचार अवश्य करना चाहिए। जिस आंख में चूना या डिस्टेंपर गिरता है उस आंख को साफ पानी से कम से कम 15 मिनट तक लगातार धुलाई करना चाहिए। आँखों की धुलाई करने के लिए आप टैब, पानी की बाटल या मग से सीधे आंख के ऊपर धार आप लगा सकते हैं। ध्यान रखने वाली बात यह है कि जब भी आप आंख की धुलाई करते हैं उस वक्त आंख खुली रहना चाहिए। यदि आंख खुली नहीं रहेगी तो चूना या डिस्टेंपर के कुछ कण आंख के अंदर रहकर नुकसान पहुंचा सकते हैं। आंखों में चूना या डिस्टेंपर जाने के बाद जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी आंखों की धुलाई करना चाहिए। यदि आप विलंब करते हैं तो आंखों का बहुत बड़ा नुकसान हो सकता है। धुलाई के उपरांत आंखों में आई ड्रॉप्स रिफ्रेश टीयर्स या गुलाब जल डाल सकते हैं, जिससे आंखों में बहुत शीतलता प्राप्त हो सकती है। इसके बाद तत्काल नेत्र विशेषज्ञ से संपर्क स्थापित करना चाहिए। नेत्र विशेषज्ञ आपकी आंखों की जांच करेगा। जांच के उपरांत यदि चूना डिस्टेंपर से आंखों का कुछ नुकसान हुआ है तो उसका इलाज के लिए आपको सलाह देगा। चूना या डिस्टेंपर आंखों के लिए बहुत ही खतरनाक मटेरियल होता है, इसलिए इनके साथ बिल्कुल भी लापरवाही आपको नहीं करना चाहिए। यदि जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो कृपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दूसरों को शेयर करें। बहुत बहुत सा धन्यवाद।